हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे कि Battery Ka Paani Jaldi Khatm Kyu Ho Jata Hai, उसके बारे में ही बात करेंगे आज की इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए अब टाइम ना गवाते हुए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। Battery Ka Paani Khatm क्यों हो जाता है उसके कई कारण होते हैं। आपका इन्वर्टर भी ख़राब हो सकता है, आपकी बैटरी भी ख़राब हो सकती है, दोनों में प्रॉब्लम हो सकती है। इन्वर्टर अगर ओवर चार्जिंग करेगा तो भी पानी जल्दी खाएगी बैटरी, अगर आपका इन्वर्टर ठीक होगा और बैटरी के अंदर प्रॉब्लम होगी तो भी पानी जल्दी खाएगी। अगर आपकी बैटरी एक से या दो साल पुरानी है फिर तो आपको इन्वर्टर चेक करवाना चाहिए और इन्वर्टर आपका ओवर चार्जिंग करता मिलेगा और उसकी जो हमिंग होती है, आवाज़ आवाज़ जो करता है वो थोड़ी सी ज़्यादा करेगा अगर ओवर चार्जिंग कर रहा होगा तो। अगर ओवर चार्जिंग नहीं कर रहा तो फिर वो आपका इन्वर्टर बिल्कुल ओके है, फिर आपकी बैटरी में प्रॉब्लम है, जो कि बैटरी ख़राब होने के कारण जल्दी जल्दी पानी सोख लेती है। अगर आपकी बैटरी एक या दो महीने तीन महीने तक पानी लेती है तो फिर तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, फिर आपका इन्वर्टर बैटरी बिल्कुल ओके है। और अगर आपके वहाँ पर चौबीस घंटे लाइट चलती है तो फिर आपकी उसकी जो चार्जिंग है वो हाई होती है, उसको नॉर्मल पे रखना ताकि उसका पानी जल्दी ना सूखे। अगर हाई पे रखेंगे तो वो तो भी पानी जल्दी सूखेगा। अगर आपकी बैटरी दस से या पंद्रह दिन और बीस दिन के अंदर पानी को सोख लेती है तो फिर आपकी बैटरी में प्रॉब्लम है और वो बैटरी भी आपको देखनी पड़ेगी, दो से चार साल पुरानी है या पाँच साल पुरानी है। बैटरी पुरानी होने के कारण भी पानी जल्दी खाती है, जबकि जिस हालत में जिस कंडीशन में वो बैटरी ख़राब हो जाती है, ख़राब होने के कारण वो पानी जल्दी सोखती है। पहले बीस दिन में सोखेगी, फिर पंद्रह दिन में सोखेगी, फिर पानी डालोगे फिर वो हफ्ते में सोखने लग जाएगी और वो बैटरी हीट भी होगी, गर्म होगी, हाथ लगा करके आप देखोगे तो उस पोजीशन में आपकी बैटरी चेंज होने पे है और आप उसको चेंज करा सकते हो। और इसका कन्फ्यूजन दूर करने के लिए आपको है ना किसी मैकेनिक को ही बुलाना पड़ेगा, आप खुद चेक नहीं कर सकते। उम्मीद करता हूँ जो पानी है, पानी डालने से लेकर के आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर क्लियर हो वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और कोई भी कमेंट्स आपका कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलना गाइज। और आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। चलिए आज के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम।